यहाँ मेरी बेटी दूसरे रूम में डांस कर रही है, उसका डांसिंग सेशन चल रहा है अभी। देखिए सुकून भरा नज़ारा।
देखो ना,
ये है दोपहर 28 जनवरी की, बहुत ही सुकून भरी दोपहर है।
देखो ना, हवा कुछ हौले हौले जुबां से।
कितने सुंदर नज़ारे हैं, आप भी लुत्फ़ उठाइए। देखो ये ताका झांकी इस सुनहरी सी सोने सी धूप की इन काली काली घटाओं से।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से aapki paakhi anamika में। गालिब से किसी ने एक बार पूछा कि कैसे हो गालिब? गालिब ने जवाब दिया, जिंदगी में गम है, गम में दर्द है, दर्द में मज़ा है और मज़े में हम हैं। क्या जवाब दिया ना, सबको बोलती बंद कर दी। तो बस बात यही है कि ज़िंदगी है, ज़िंदगी में यदि गम ना हो तो हमें सुख का एहसास, मज़े का एहसास, आनंद का एहसास कैसे होगा? तो बस कितनी भी परेशानियां हो, हमें बस उसको आराम से, पेशेंस से हैंडल करना आना चाहिए और उसको ये सोच के निकलना चाहिए कि इससे ज़्यादा दर्द और किसी को भी हो सकता है, ये तो कुछ भी नहीं है। तो वो आपके दर्द चुटकियां हो छोड़ते ही निकल जाएंगे, चुटकियां बजाते ही निकल जाएंगे। तो बस बात यही है कि ज़िंदगी में गम है, गम में दर्द है, दर्द में जो मज़ा है, तो बस मज़े में हम हैं। यही है गालिब, शेर व शायरी के उस्ताद, गुरु, उन सभी के लिए। हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान, लेकिन फिर भी कम निकले। हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। ये है गालिब, और जगजीत सिंह ने गा के उसको अमर कर दिया। तो बस आज का ब्लॉग मैंने थोड़ा सा let start किया है क्योंकि मैं अपनी मज़े में थी, सुबह से अपना काम कर रही थी, जो मेरा डेली रूटीन है, आप लोग भी शायद वही कर रहे होंगे। तो अभी मुझे थोड़ा सा समय मिला क्योंकि मेरी बेटी अभी एंगेज है एक एक्टिविटी में, वो क-, डांस कर रही है बॉलीवुड गानों पे, जो पेपी सॉन्ग्स होते हैं वो उनका डांस देखती है और सीखती है और बस मज़े से एक डेढ़ घंटा उसका डांस में निकल जाता है। तो मैंने कहा अभी थोड़ा सा टाइम है मेरे पास, तो क्यों ना अभी से ब्लॉग स्टार्ट किया जाए। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ एक सिंपल सा, अम, चॉकलेट केक। तो आइए देखते।
तो यहाँ हमारी परी रानी अपना बढ़िया वाला नृत्य कर रही हैं।
और खूब जंप कर रही हैं सारे उनका एक्सरसाइज सेशन, ये डांसिंग सेशन से ज़्यादा एक्सरसाइज सेशन मुझे लगता है और अच्छा भी है क्योंकि इन ठंडों में, कड़कड़ाती ठंडों में हम बाहर तो यहाँ दोपहर के बाद रात हो जाती है सीधी, शाम तो हमें देखने को नज़ारा नहीं मिलता है। सुबह होती है नौ बजे और शाम हो जाती है साढ़े तीन बजे के बाद से। तो बस यही है कि ये बॉलीवुड सॉन्ग कभी-कभी बहुत बड़ा सहारा बन जाते हैं बच्चों का और हम लोगों का भी, क्योंकि बच्चे खुश हैं तो हम भी खुश हैं। तो बस बच्चे यहाँ पे बहुत अच्छे से परी बढ़िया अपना डांस कर लेती है, थोड़े बहुत स्टेप्स सीख भी रही है तो काफ़ी अच्छा लगता है। और इस समय वो दोपहर के समय मैं उसको एक से दो घंटे, दो घंटे मिनिमम सुलाने का ट्राई करती हूँ, बट समटाइम्स ऐसा नहीं हो पाता है। तो फिर उसका टाइम पास किसी एक्टिविटी में करें ताकि वो कुछ सीखे भी, उसकी लर्निंग भी हो और इन्जॉयमेंट भी हो। तो ये डांस मुझे बहुत अच्छा लगता है, उसमें एक्सरसाइज भी हो जाती है बच्चे की, बच्चा फ्रेश हो जाता है और साथ में थक भी जाता है, माइंड उसका फ्रेश होता है, पर बॉडी तो एग्जॉस्ट होती ही है, तो वो सो भी जाती है खा पी के। तो अब आप एंजॉय करिए परी का डांस, लड़की आँख मारे पर चल रहा है अभी। और एक छम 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 श्रद्धा कपूर का जो है उस पर भी काफ़ी अच्छा डांस करने लगी है परी। तो अभी बस वही चल रहा है इनका डांसिंग सेशन। बनाने के लिए मैंने वीट फ्लोर यूज़ किया है और करीब 400 ग्राम मैंने वीट फ्लोर लिया है, एक कप 250 ग्राम का है। तो मैं आधा कप और ले रही हूँ वीट फ्लोर। और बस मैंने करीब 400 ग्राम ले लिया है वीट फ्लोर और उसको हम छन्नी की मदद से उसको छानेंगे। छानना इन द सेंस यही है उसका मतलब कि उसमें कोई भी लम्स ना हो, सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं, क्योंकि केक या आप खमण का मिक्सचर भी बनाते हैं तो उसमें भी अगर आपको यीस्ट उसमें थोड़ा सा निकालना है, उसके अंदर पैदा करना है, तो उसमें बबल्स होना चाहिए। तो उसके लिए अनइवन नहीं होना चाहिए, कोई भी चीज़ इवनली स्प्रेड होना चाहिए। तो इसीलिए इसको हम छन्नी को यूज़ करते हैं ताकि वो उसमें कोई भी एयर बबल बनने की गुंजाइश हो, उसमें कोई भी लम्स ना हो, गुठली ना बने, जो हम हम लोग बोलते हैं कि गुठली बन गई। जैसे आप गुलगुले का आटा बनाते हो तो उसको अच्छे से फेंटते हो, ऐसे ही केक का आटा भी होता है। तो ये मेरा 400 ग्राम मैंने आटा लिया है। तो यहाँ मैंने 85 ग्राम्स लिया है कोको पाउडर। इसको भी हम अच्छे से इसमें छान लेंगे छन्नी से ताकि ये इवनली स्प्रेड हो जाए। तो यहाँ मैंने सोडियम बाइकार्बोनेट लिया है 7.5 ग्राम और ये है नमक।
यहाँ मैंने वनीला एसेंस टू टेबलस्पून मतलब पंद्रह एमएल इसमें ऐड किया है टोटल। और यहाँ मैंने शक्कर ली है ढाई सौ ग्राम से थोड़ा सा कम, आप समझ लीजिए 200 ग्राम के लगभग मैंने शक्कर ली है। आप अपने स्वाद के हिसाब से उसमें शक्कर ऐड कर सकते हैं। बाद मैंने इसमें ऑलिव ऑयल डाला है। तो यहाँ मैंने 125 ml olive oil डाला हुआ है। करीबन 100 ग्राम मैंने इसमें डाला है दही। इसमें मैंने करीब 300 ml milk use किया है बैटर बनाने के लिए। आप चाहें तो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। मिल्क ऐड करते समय इसको हमें फेंटते जाना है ताकि इसमें कोई भी लम्स ना पड़े। और इसके बाद इसमें आप कोई भी ड्राई फ्रूट ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। मेरे पास वॉलनट थे तो मैंने इसमें वॉलनट यूज़ करे हैं। तो आप अगर इसमें चाहें किशमिश या काजू तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। इसके बाद अपने टिन में आपको वेजिटेबल ऑयल या घी, बटर जो भी आपके पास ग्रीस है उसको लेके आपको ग्रीसिंग कर देना है इवनली। और इस टिन को ओवन में टेन मिनट्स या फाइव मिनट्स के लिए आप रख दें 150 डिग्री सेंटीग्रेड पर। तो ये आफ्टर टेन मिनट्स मैं इसको टिन को बाहर निकाल लेती हूँ। और इसके बाद फिर मेरा जो केक का बैटर है उसको मैं इस टिन में डाल दूँगी और इसको इवनली स्प्रेड कर दूँगी। बाद हम देखेंगे कि इसमें कोई भी एयर बबल ना रखे, इसलिए इसको हम सेट करके रखेंगे। तो बस अब हमने ओवन को सेट किया है 40 मिनट के लिए, टाइमर लगा दिया है और 150 डिग्री सेंटीग्रेड हमने तापमान इसका मेंटेन किया है। आफ्टर 40 मिनट्स मैंने उसको कुछ देर के लिए ओवन में ही रखा रहने दिया। हम एक चाकू या नाइफ़ या टूथपिक की मदद से चेक करेंगे केक में कि कहीं बीच में तो बैटर नहीं लग रहा है, तो ये केक पूरी तरह से पक चुका है। यहाँ हम नाइफ़ को यूज़ करके इसको केक को चारों तरफ से चेक कर लेंगे कि कहीं चिपका हुआ तो नहीं है, और फिर एक प्लेट लेकर हम उस पर इसको उल्टा कर देंगे, जिससे हमारा केक जिस भी प्लेट पर आपको लेना है उस जगह पर आ जाएगा बिना चिपके हुए। और बस फिर मैंने एक प्लेट ले ली है और उसमें मैं केक को, टिन को उल्टा कर दूंगी और थोड़ा सा उसको टैप करेंगे हम तो आसानी से हमारा केक जो है पूरा निकल के इस प्लेट पर आ जाएगा।
तो ये प्रोसेस जितनी देखने में आसान होती है आ, ये मेरा मेरा सेकंड टाइम है जब मैं केक बना रही हूँ उस टिन में। फ़र्स्ट टाइम मैंने परी के बर्थडे पर बनाया था और अच्छा बना था बट उसमें थोड़ा सा ज़्यादा हम बोलते हैं ना कि ऑयल या घी पड़ गया था तो वो ज़्यादा क्रिस्पीनेस ज़्यादा हो गई थी तो वो टूट रहा था कभी कभी उसमें बीच में मैंने थोड़ा सा क्रीम की फिलिंग भी की थी, जैसा हमारा बटर स्कॉच होता है। इसमें विदाउट क्रीम है ये, इसमें मैं सिर्फ़ इसको ऊपर से डेकोरेट करूँगी। तो ये काफ़ी पफी बना है अच्छा बना था केक। बस ये हम लेंगे आइसिंग शुगर, ये मार्केट में अवेलेबल होती है और उससे हम इसमें ऊपर इसको डेकोरेट करने के लिए यूज़ कर रहे हैं। इसके ऊपर सरफेस इवनली हम उसको स्प्रेड कर देंगे। आपको जैसे करना है वैसे डेकोरेट कर सकते हो, इट्स अप टू यू. तो मैं अपने हिसाब से थोड़ा बहुत डेकोरेट कर रही हूँ। तो यहाँ मैं आलमंड फ्लेक्स जो होते हैं वो यूज़ कर रही हूँ केक केक को डेकोरेट करने के लिए, और कुछ चोको चिप्स भी हैं मेरे पास, वो भी मैं यूज़ कर लूँगी। इसके बाद मेरे पास कुछ कलर्ड बॉल्स भी हैं, शुगर बॉल्स, छोटे छोटे जो बॉल्स होते हैं, तो उनको भी हम यूज़ कर लेंगे। हमारे हमारे समय में नाइन्टीज़ में तो वो सौंफ की गोली आती थी रंगीन वाली, हम लोगों को तो ये अभी भी वैसे ही लगती है और वो बहुत यमी होती थी, आज भी उसका टेस्ट ज़ुबान पे है। तो ये जो शुगर बॉल्स होते हैं छोटे छोटे, ये इतने यमी नहीं होते, बट हाँ बच्चों को अच्छा लगता है क्योंकि काफ़ी मीठा होता है। तो बस उसी की सहायता से अभी तो ये आलमंड फ्लेक्स हैं, फिर चोको चिप्स और शुगर बॉल्स की यूज़ करके हम इस केक को डेकोरेट कर सकते हैं। आप जैसे चाहें आप फ्रूट्स भी यूज़ कर सकते हैं, इसमें बिस्किट्स भी कर सकते हैं, चॉकलेट्स भी कर सकते हैं। तो ये हमारा केक जो है वो डेकोरेट हो गया है। आप जो भी चाहें कीवीज़ भी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी फ्रूट, चेरी, स्ट्रॉबेरी, ये सारे आप यूज़ करके उसको और भी खूबसूरत बना सकते हैं। यहाँ मैंने इसकी फिलिंग जो लेयरिंग होती है मैंने वो नहीं की है क्योंकि हम लोग थोड़ा सा भी क्रीम खाना अवॉइड कर रहे हैं, नहीं तो वो बहुत ज़्यादा हैवी हो जाएगा और मेरे यहाँ बच्चा है तो उसको कफ होने का प्रॉब्लम और ज़्यादा उसकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी, तो इसलिए ये यही केक मैंने बनाया। और ये बाद में मैंने क्रीम ऊपर से इसको डेकोरेट करने में लगा दी। इस क्रीम के ऊपर जैसे हम डेकोरेशन कर रहे हैं, आप चेरीज भी रख सकते हैं, रेड कलर या ग्रेप्स हों, ब्लैक कलर या ग्रीन कलर आप रख सकते हैं, तो उससे बहुत सुंदर अट्रैक्टिव कलर्स वो आते हैं, बहुत सुंदर लुक आता है। मेरे पास नहीं थे, मेरे पास ऑरेंजेस थे तो मैंने ऑरेंजेस उसमें रख दिए, तो ये देखने में काफ़ी कैची लगता है। और यहाँ मैं कर रही हूँ प्रिपरेशन, ये गुब्बारे फुलाने का काम कर रही हूँ, बलून्स का। मेरे साथ परी भी कोशिश कर रही है। और ये मैं मैंने अभी तक आज तक ऐसा ये काम किया नहीं है कभी भी, तो मेरा तो फर्स्ट एक्सपीरियंस था इस
अरे रुको ना,
गुब्बारे फुलाने का। तो बस हम लोग वही कर रहे थे और मैंने, मेरे से ज़्यादा होता नहीं है तो मैंने तो चार पांच जो थे मैंने उन्हीं से डेकोरेशन किया था।
तो अच्छा लगता है। परी को काफ़ी मज़ा आ रहा था, लेकिन फ़र्स्ट टाइम मैंने भी इस पूरी प्रोसेस को एंजॉय किया है काफ़ी हद तक। और कुछ उसमें से दो गुब्बारे ज़्यादा उनमें एयर चला गया था तो वो ब्लास्ट हो गए थे और मैक्सिमम फोर फाइव सरवाइव करे थे। और यहाँ आ गए परी के पापा ऑफ़िस से तो हम लोग इंडियन टाइम के हिसाब से साढ़े छः बजे बारह बज जाते हैं।
जल्दी बोलो हैप्पी बर्थडे पापा।
तो उस हिसाब से हम लोग विश कर रहे हैं, क्योंकि लेट नाइट होता तो फिर परी को भी प्रॉब्लम होती है और अंकित को भी ऑफ़िस जाना रहता है तो फिर लेट हो जाता।
अब केक को कट करो।
तो इसलिए हम लोगों ने साढ़े छः सात बजे के बीच में ही केक कट किया। अंकित को भी अच्छा लगा, परी को भी अच्छा लगा और अंकित को उम्मीद नहीं थी कि आज केक बन जाएगा।
वेरी गुड
तो हैप्पी बर्थडे। तो यहाँ केक कट हुआ है और परी सबसे पहले खाने की मांग उनकी आ जाती है कि हमको चाहिए है केक। तो ये हम लोग क्रीम को अलग कर देंगे, हम लोग क्रीम नहीं खाएँगे, इसीलिए इतना ध्यान से उसको केक को निकाला जा रहा है, क्योंकि ये क्रीम खाएँगे तो ये परी को अभी थोड़ा सा कफ भी चल रहा है तो उसे तुरंत गले में प्रॉब्लम हो जाती है। तो केक काफ़ी सॉफ्ट स्पंजी बना हुआ है, इसमें वॉलनट्स भी हैं, आप चाहें तो कुछ और भी डाल सकते हैं। और ये है वेज वर्मिसली जो हमारा डिनर था।
तो ये देखिए, ये कितना स्पंजी है और इसके अंदर वॉलनट है इसलिए ये निकल गया। ये देखिए, ये इसमें वॉलनट मैंने आप डाले थे, ये बहुत सारे वॉलनट थे। तो ये केक कुछ इस तरह से।
और ये है हमारा नेक्स्ट आफ्टरनून दम आलू विद पूरी और खीर। तो ये अंकित को बर्थडे का गिफ्ट है मेरी तरफ़ से, उनको पसंद आए, आया था, हम लोगों को भी पसंद आया था, सब्ज़ी काफ़ी यमी बनी थी। तो अगर आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को करिए सब्सक्राइब, दोस्तों के साथ शेयर और करिए अपने कमेंट। तब तक के लिए बाय बाय।